हेलो दोस्तों, सबसे पहले तो हमने अपना नाम चेंज कर दिया है स्टॉक यहाँ पर यूट्यूब पे। अब INVEST FOREVER की जगह हमने यहाँ पर नाम कर दिया है I am Smallcap Investor. Okay, क्योंकि हम सभी मोस्टली हम स्मॉल कैप ही देते हैं और अगर हमारा पैसा बनेगा स्मॉल कैप में ही बनेगा, और हम सारे के सारे सबको यहाँ पर क्या बनना है, Smallcap Investor ही बनना है, so that we can earn more and more. तो यहाँ पर, uh, I am Smallcap Investor not only for me, ठीक है, हम सब के लिए यहाँ पर I am Smallcap Investor है, इसलिए मैंने, uh, we are Smallcap Investor की जगह I am Smallcap Investor लिखा है, ताकि हम कह सके कि हाँ मैं यहाँ पर Smallcap Investor हूँ। तो नाम चेंज हो गया, तो don't be confuse, ठीक है। और हम आज बात करने वाले हैं पराग मिल्क से related, Parag Milk and Food Limited से रिलेटेड, कंपनी करती क्या है, क्या बिजनेस मॉडल है, सब चीज़ से रिलेटेड बातें करेंगे, ओके, और जानेंगे कि यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आ सकता है। बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करें, चीज़ों को सीखे, जितना चीज़ों को सीखेंगे उतना पैसा बनेगा। वीडियो से सीखिए। यहाँ पर double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबर है। व्हाट्सअप कॉल मैसेज जो करना चाहते हैं करिए, ओके। यहाँ पर basics to advance technical research fundamental, कब लेना है कब बेचना है, किस तरीके से शेयर बाजार काम करता है। बीस हजार रुपए का कोर्स है, एक बार कोर्स कंप्लीट करने के बाद किसी भी मार्केट में जाके काम करिएगा, पैसा बनेगा, बट जैसे मैं जैसे मैं कहूँ उस तरीके से। छह महीने का और एक साल का एक्सपीरियंस ले लीजिएगा, सब कुछ इजी हो जाएगा। ऑनलाइन नोट्स आपको दिए जाएंगे और सब कुछ शॉर्ट शॉर्ट हो जाएगा। इसके अलावा WhatsApp group है, WhatsApp group में आप ऐड हो सकते हैं। बारह सौ रुपये पर मंथ देके WhatsApp group में ऐड हो सकते हो और अच्छा खासा पैसा यहाँ पर कमा सकते हो। और अगर किसी का पोर्टफोलियो बड़ा है और साथ में काम करना चाहता है, इन्हीं नंबरों पर कॉल करिए, ओके, साथ में काम करिए, ऑटोमेटिकली रिजल्ट आपके सामने यहाँ पर प्रेजेंट होते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं यहाँ पर पराग मिल्क की। क्या हमने पराग मिल्क से रिलेटेड पहले कभी वीडियो बनाई है? तो एक बार हम यहाँ पर डाल देते हैं पराग, तो यहाँ पर हमने डाला है पराग मिल्क, तो हमने यहाँ पर पराग मिल्क से रिलेटेड शायद वीडियो नहीं बनाई, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आपको पहली बार शायद पराग मिल्क से रिलेटेड यहाँ पर वीडियो बना रहा हूँ, बट आपको बताना चाहता हूँ ये हमने अपने इन्वेस्टर्स को, अपने जो ग्रुप है, मेन ग्रुप है जो, जिसमें यहाँ पर हमारे साथ काफी लोग साथ में मिलकर काम करते हैं, उन्हें ये शेयर हमने वन ट्वेंटी फाइव रुपीज से वन ट्वेंटी एट रुपीज से दिला रखा है, और वो भी कितने टाइम पहले, लास्ट क्वार्टर में ही, ठीक है, मुश्किल से दो महीने हुए हैं, ठीक है। ये शेयर को हमने यहाँ पर, अ, इस प्राइस पे यहाँ पर, ठीक है, इस प्राइस के आसपास ही यहाँ पर ऐड किया था और शेयर अच्छा खासा यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। अब मैं आपके सामने ये पेश कर रहा हूँ, ठीक है। अब आप कह रहे होगे पहले क्यों नहीं बताया, तो पहले ऑब्वियस सी बात है जो हमारे साथ काम करते हैं उन पर उनका हक बनता है। दूसरा यहाँ पर हम बात करें तो आप लोग भी हमारा कहीं ना कहीं साथ देखते हैं और साथ में, अ, जुड़ना चाहते हैं, नहीं जुड़ पाते वो एक अलग रीजन है, तो उनके लिए भी अभी भी यहाँ पर इस शेयर में क्या बचा हुआ है वो मैं आपको बताऊंगा। पराग मिल्क की बात करें तो नाइनटीन नाइंटी टू में ये कंपनी यहाँ पर, अ, देवेंद्र शाह के थ्रू, अ, यहाँ पर बनाई गई थी। Okay, develop and promotion of hundred percent fresh cow milk and, uh, cows milk and milk product under international brand name With a diverse portfolio in over ten product category. तो अगर बात करें, ये एक काउ मिल्क और के और मिल्क से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट होते हैं उसमें ये कंपनी काम करती है। And it is the second largest player in cheese. तो चीज का जो इंडिया में जो मार्केट शेयर है उसमें सेकंड लार्जेस्ट प्लेयर है, जिसमें 35% इन्होंने ग्रैब कर रखा है पूरे इंडिया का। इनका घी आपने सुना होगा, मैंने यूज भी किया है और काफी लोग यूज भी करते हैं और काफी अच्छा घी भी है, GOVARDHANGHEE जो कि ब्रांड है, ठीक है, इनका सबसे ज्यादा बिकता हुआ नजर आता है और अच्छा खासा इनका काम होता हुआ नजर आता है। प्रोडक्ट पोर्टफोलियो की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हर तरीके के प्रोडक्ट यहाँ पर मिलते हुए नजर आते हैं। गो ब्रांड के नाम से यू यूएसटी मिल्क यहाँ पर है, ओके। यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी किस तरीके से काम कर रही है, क्या एक्विजिशन है, कितना यहाँ पर कंपनी के चीजें है, वो एक बार आप जाके देख लीजिए तो आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। इनके एक बार ब्रांड की बात करें तो देखिए गोवर्धन, ठीक है, यहाँ पर GOVARDHANGHEE आता है। गो के नाम से आपने यहाँ पर चीज भी देखा होगा, ठीक है। प्राइड काउ या प्राइड ऑफ काउज और टॉप अप के नाम से यहाँ पर प्रोडक्ट्स इनके आते हुए दिखाई देते हैं। देखिए इस तरीके का यहाँ पर गोवर्धन के नाम से यहाँ पर इनके प्रोडक्ट्स आते हैं, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं दही, ठीक है, यहाँ पर चीज ये देते हुए नजर आते हैं, ठीक है, यहाँ पर इनके प्रोडक्ट में है। इसके अलावा यहाँ पर अलग तरीके के ये जूसेस एंड ऑल यहाँ पर बनाते हुए नजर आते हैं। तो क्या बात करें, ओवरऑल बात करें तो अच्छा खासा यहाँ पर मार्केट शेयर है, अच्छा खासा कंपनी यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है, किसी तरीके की कोई यहाँ पर आ, आ, परेशानी मुझे नजर नहीं आती। बात करें कंपनी की तो यहाँ पर देखिए स्मॉल कैप कंपनी, जैसे कि हमने लिखा है I am small cap investor means we are small cap investor. तो यहाँ पर देखिए 2412 करोड़ रुपए मतलब स्मॉल कैप शेयर है, सैंतीस का पी है, इंडस्ट्री का पी फोर्टी फोर का, कहीं ना कहीं अभी भी सस्ता नजर आता है, बट स्टिल पी के बेस पे कभी काम नहीं करते। आर ओ सी आर ओ ई अच्छा नहीं है, ठीक है, 74% का कंपनी के ऊपर डेट भी है, कोई प्लेजिंग नहीं है। 219 का यहाँ पर अभी फिलहाल में इसने 52 वीक हाई लगाया था, इसके बाद चीजें नीचे आई। और बात करें 10 का फेस वैल्यू नजर आता है, 84 की इंट्रिंसिक वैल्यू है। और मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो कभी ये शेयर जब यहाँ पर लिस्ट हुआ था 2016 के आसपास, तो ये शेयर ने हाई बनाया था लगभग 400 रुपए के आसपास का, साढ़े तीन सौ चार सौ। उसके बाद गिरावट हुई और शेयर यहाँ पर स्टेज वन में जाता हुआ दिखाई दिया और स्टेज टू में आता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर क्या होता हुआ नजर आ सकता है उससे रिलेटेड हम लास्ट में बात करेंगे, बट इससे पहले हम यहाँ पर जाते हैं और देखते हैं। तो यहाँ पर पता चलेगा कंपनी की सेल्स, कंपनी की सेल्स लगातार बढ़ी है, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे 750 करोड़ रुपए की सेल्स है, जो कि ईयरली बेसिस पे ज्यादा है, क्वार्टरली बेस पे थोड़ी सी कम होती हुई नजर आई है, बट चलेगा। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें 40 करोड़ का हाईएस्ट एवर यहाँ पर हम बात करें क्वार्टरली ईयरली बेस पे, और पिछले पांच क्वार्टर में हाईएस्ट एवर ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। मार्जिन कंपनी का अच्छा खासा है। यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें तो 10 करोड़ से यहाँ पर 21 करोड़ हाईएस्ट एवर ही मैं कहूँगा पिछले दो क्वार्टर से company highest ever net profit generate कर रही है। और यहाँ पर आप देखोगे तो यहाँ पर कंपनी का ईपीएस भी अच्छा खासा दिखाई देता है। और बात करें ईयरली बेसिस पे तो ईयरली बेसिस पे कंपनी का परफॉर्मेंस देखोगे 900 करोड़ की सेल्स 3000 करोड़ की सेल्स में बदलती हुई नजर आई है लगभग। नेट प्रॉफिट भी देखोगे तो अच्छा खासा बढ़ता हुआ नजर आया। तो ओवरऑल हम बात करें ठीक ठाक यहाँ पर कंपनी के नंबर है। थोड़ी सी यहाँ पर परेशानी हो रही है, किस वजह से हो रही है, कंपनी की रिजर्व्स तो अच्छे खासे हैं, पर साथ में हम देखें तो कंपनी की बोरोइंग साथ में बढ़ रही है।
जिसकी वजह से आप देख पा रहे हैं कि कंपनी एक एक साल में लगभग पचपन पचपन पचास पचास करोड़ के आसपास यहाँ पर इंटरेस्ट पे कर रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर इनके प्रॉफिट पे असर आता हुआ दिखाई दे रहा है। एक बार ये खत्म हो जाए, ठीक है, इनका यहाँ पर ये डेट अगर कम होता है तो और कंपनी यहाँ पर अच्छा खासा यहाँ पर काम करती हुई नजर आती हुई दिखाई दे सकती है। बात करें बैलेंस शीट की तो यहाँ देखिए रिजर्व्स लगभग 700 करोड़ के रिजर्व्स है, बोरोइंग है कंपनी की, बट 45 करोड़ रुपए वर्किंग प्रोग्रेस में लगा रखे हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है जैसे ही 45 करोड़ का काम होगा, ठीक है, हाईएस्ट एवर पिछले जब यहाँ पर बात करें दस ग्यारह साल में हाईएस्ट एवर कंपनी ने यहाँ पर पैसे लगा रखे हैं। अगर हम यहाँ पर देखें तो शेयर अगर यहाँ पर जैसे ही इनका काम खत्म होगा, ये कंपनी अच्छा खासा काम कर, यहाँ पर revenue as well as profit में यहाँ पर ये चीजें दिखाई देती हुई नजर आएगी। इन यहाँ पर बात करें इन्वेस्टमेंट की, 5 करोड़ के आसपास का इन्वेस्टमेंट, और कैश की बात करें तो 15 करोड़ का कैश भी पड़ा हुआ है, ठीक है। एक चीज यहाँ पर बेकार नजर आ रही है जो कि है कैश फ्लो, यहाँ पर नेगेटिव कैश फ्लो दे रखा है, ये कहीं ना कहीं इम्पैक्ट डालता है, बट स्टिल यहाँ पर जब तक कंपनी अच्छा प्रेजेंट कर रही है तब तक कोई परेशानी वाली बात नहीं है। As well as long term का व्यू हमारा है नहीं। और यहाँ पर बात करें और कुछ चीज की तो यहाँ देखिए प्रमोटर्स, प्रमोटर्स क्या 41.63% के शेयर है, यहाँ पर शेयर बढ़ते हुए नजर आए हैं। इसके अलावा एफ I की बात करें, एफ I ने यहाँ पर शेयर की घटाए है, 12 से यहाँ पर 8% के आसपास आ गए, 13 से 8.75%। और डी I S की बात करें, डी I S ने वो शेयर यहाँ पर खरीदा है, 4 से 7.2 हो गए। और इस पर्टिकुलर क्वार्टर में, ठीक है, जहाँ पर एफ I S ने बेचा है, ओके, डी I S ने यहाँ पर माल खरीदा है। एज वेल एज पब्लिक की होल्डिंग की बात करें, पब्लिक से शेयर यहाँ पर बेचते हुए नजर आए हैं, 44 से 44, 46 से 42 हुए, फिर 44 हुए और फिर 42। तो यहाँ पर क्या है, शेयर यहाँ पर पब्लिक से जाते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ लोगों ने अभी हिस्सेदारी यहाँ पर बढ़ाई है जो कि अच्छी बात है, कुछ लोगों ने बेचा है, तो वो चलता रहता है। यहाँ पर और चीजें देखें तो यहाँ पर आप देख, देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर प्रमोटर्स ने 126 रुपीस के आसपास अच्छी खासी यहाँ पर बाइंग करके रखी है, ठीक है, छियालीस छियालीस करोड़, 2 करोड़ यहाँ पर जून में ही यहाँ पर बाइंग सेलिंग होती हुई नजर आई है, जो कि क्या है, अच्छी बात हम यहाँ पर मानते हुए चलेंगे। क्यों, अगर उन्होंने यहाँ पर हिस्सेदारी बढ़ाई है तो कुछ ना कुछ सोच के ही बढ़ाई होगी, इस चीज को भी हमें यहाँ पर ध्यान में रखना है। अब बात करते हैं आगे और पराग मिल्क से रिलेटेड क्या हो सकता है उससे रिलेटेड बातें करते हैं, ठीक है। यहाँ पर इसके चार्ट से रिलेटेड बातें करते हैं मेन, और उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा और लाइक कमेंट शेयर जरूर करिएगा, क्योंकि आपके लिए मेहनत कर रहे हैं। इसलिए हमने नाम को भी थोड़ा सा चेंज किया है, क्योंकि यहाँ पर आप देखोगे तो INVEST FOREVER थोड़ा कैची नहीं लग रहा था, शायद इस वजह से लोगों के पास रीच नहीं जा रही थी, बट हमने कहा कि SMALLCAP INVESTOR थोड़ा रखते हैं ताकि यहाँ पर लोगों को पता चले कि स्मॉल कैप के शेयर यहाँ पर दिए जाते हैं। ये नंबर से कांटेक्ट कर सकते हैं, WhatsApp group में ऐड हो सकते हैं, कोर्स कर सकते हैं, सीख सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं हम। तो हम यहाँ पर देखते हैं तो पराग मिल्क तो 125 के रुपीस के आसपास यहाँ पर जब ये शेयर चल रहा था, इस शेयर के बारे में हमने बताया था जब एक मेन ब्रेकआउट हुआ था, उसके बाद आप देख रहे हैं कि लगभग लगभग दो महीने और तीन महीने के आसपास हुए हैं। शेयर ने अच्छी खासी यहाँ पर जंप दिखाई है और शेयर यहाँ भागता हुआ नजर आ रहा है। ठीक है, शेयर की अगर मैं बात करूं तो शेयर ने एक यहाँ पर STAGE टू में यहाँ पर दिखाई है। मैं हमेशा आपको बताता हूँ, सबसे पहले स्टेजेस बता देता हूँ, फिर आगे हम यहाँ पर बात करेंगे। देखिए ये क्या थी, ये STAGE थ्री थी। STAGE थ्री के बाद ये STAGE फोर शुरू हुई और STAGE फोर के बाद आप देख रहे हैं कि लगभग तीन साल हो गए STAGE वन में आ, वन में ये चीजें चल रही थी और अभी इसने STAGE वन को क्रॉस करके STAGE टू में आया। तो STAGE टू थोड़ी सी लंबी चलती है और अच्छा खासा पैसा बना के जाती है। इस चीज को आपको क्या करना है, ध्यान देना है। दूसरी बात करें, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर शेयर अच्छा खासा ब्रेकआउट पे यहाँ पर आ, होता हुआ नजर आ रहा है। अगर किसी को बाइंग या सेल करना है, सबसे पहली बात तो कोई रिकमेंडेशन नहीं है। अगर कोई यहाँ पर चाहता भी है तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगभग एक सौ नब्बे रुपए के आसपास का या वन एटी नाइन रुपीज या वन एटी एट रुपीज के आसपास का स्टॉप लॉस लगा के चले। और जैसे ही ये शेयर मुझे लगता है कि दो सौ बारह या दो सौ उन्नीस का लेवल जो इसका अभी जो मैंने आपको बताया था फिफ्टी टू वीक हाई, ये क्रॉस करता है, जो कि यहाँ पर कुछ दिनों में शायद करना चाहिए। तो यहाँ पर ये शेयर सबसे पहले जो टारगेट है हमारे सीधे के सीधे दो सौ पैंसठ रुपए के दिखाई देते हैं। फिर उसके बाद अगर हम यहाँ पर बात करें तो शेयर थ्री फिफ्टी नाइन रुपीज के आसपास जाता हुआ दिखाई देता है, जो कि आ, कितने परसेंट के रिटर्न होते हैं यहाँ पर अगर मैं बात करूँ, पहले टारगेट लगभग तीस परसेंट के यहाँ पर बढ़ोतरी, दूसरे टारगेट की बात करूँ सेवेंटी एट सेवेंटी एट परसेंट की। और मुझे क्या नजर आता है वो और बताते हैं। मुझे नजर आता है कि STAGE टू इतनी जल्दी खत्म नहीं होती और हर एक लीडर चेंज होता है, तो ये शायद इस, उस इसका लीडर है इस वाली जो बुल मार्केट आएगी। और ये शेयर एक बार जब ये क्रॉस करेगा अपना ऑल टाइम हाई तो शायद ये सात सौ आठ सौ रुपए की तरफ भागता हुआ नजर आएगा। डोडला से रिलेटेड मैंने लास्ट टाइम शायद वीडियो बनाई है, आप यहाँ पर अगर देखोगे तो डोडला से रिलेटेड हम यहाँ पर ऑलरेडी वीडियो बना चुके हैं। ठीक है, यहाँ पर देखिए एक महीने पहले, और अभी हम मैं आपको पराग मिल्क आपके सामने दिया। तो मतलब इसी कंपनी, इसी आ, अगर बात करें सेक्टर का शायद बोलबाला है, इस वजह से ये वीडियो यहाँ पर बार बार सामने आ रही है, ये शेयर बार बार सामने आ रहे हैं और अच्छे नजर आते हैं। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीजों को सीखो, इन नंबरों को कॉन्टेक्ट करो, लाइक कमेंट शेयर करो। I am small cap investor, ये चैनल को जितना हो सके उतना फैलाइए। Thank you so much, God bless.